हेलो स्टूडेंट्स, देखिए एक अच्छी जगह से एक कोर्स करना कोई क्यों नहीं चाहेगा, और जब बात हो AIIMS की तो ऐसा मौका कोई नहीं चूकने देना चाहता। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने NEET की तैयारी की होती है लेकिन कुछ मार्क्स से रह जाते हैं या फिर बहुत बड़े मार्जिन से रह जाते हैं, उनके पास ऑप्शंस नहीं होते आफ्टर NEET, वो सोचते हैं क्या करें और फिर अपने आसपास के किसी कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं। ऐसे भी कई बच्चे होते हैं जो नर्सिंग में भी अपना कैरियर या फिर पैरामेडिकल में भी अपना कैरियर देखते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें जब ऑप्शंस अच्छे नहीं दिखते तो आसपास के किसी भी नॉर्मल से कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं और बाद में फ्यूचर में उनको ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने एक गलती की। तो ये वीडियो कंप्लीटली बहुत अच्छे से समझने के लिए है आप लोगों के लिए, हर एक वो डिटेल कि इस तरह के नर्सिंग और पैरामेडिकल courses AIIMS में अगर होते हैं तो क्या उनका एंट्रेंस एग्जाम होता है। देखिए उसका नोटिफिकेशन आ चुका है, एग्जाम जून में है, ये सब चीजें और कैसे आपको उस फॉर्म तक पहुंचना है से लेकर कौन-कौन से AIIMS में कितनी सीट्स हैं किस कोर्स के लिए, क्या फीस रहती है जब आप वहां पे पढ़ते हैं जो कि नॉमिनल हजार रुपए के आसपास एक साल की फीस होती है, और स्टाइपेंड यानी कि जब आप वहां पे इंटर्नशिप करते हैं तो आपको जो पैसा मिलता है स्टाइपेंड उस टाइम पे कितना रहता है, ये सारी डिटेल यानी हर एक वो इंपॉर्टेंट डिटेल जो इस एग्जाम के लिए चाहिए वो कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगी। लास्ट तक देखिएगा और किसी भी तरह की कोई क्वेरी हो तो जो नंबर आपको नजर आते हैं उस पर व्हाट्सएप मैसेज आपको कर देना है। तो देखिए AIIMS के अंदर भी इस तरह के कोर्सेज जैसे पैरामेडिकल courses और जो नर्सिंग bscnursing है, ये कोर्सेज होते हैं। और देखिए उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी इस साल के लिए 2023 के लिए आ चुका है। अब पहले मैं उस नोटिफिकेशन की बात करता हूं, फिर आपको डिटेल में समझाता हूं कि ये कोर्सेज कहां कहां पे और किस किस क्वालिफिकेशन के साथ आप जा सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स है, हर चीज और एग्जाम कैसे होगा, किस मोड में होगा, सारी चीजें अपन डिस्कस करते हैं। तो देखिए एडमिशन नोटिस है किस किस के लिए, BSc honours nursing, BSc nursing post basic. Post basic क्या होता है, ऐसे लोग जिन्होंने जीएनएम वगैरह का कोर्स कर रखा है ऑलरेडी, यानी नर्सिंग में वो बच्चे आएंगे ऑनर्स में जिन्होंने जस्ट 12th किया है, ये उसके लिए एप्लीकेबल है। ऐसे बच्चे जिन्होंने पहले से जीएनएम वगैरह का कोई कोर्स कर रखा है तो उनका बेसिक कोर्स हो चुका है, अब उन्हें अगर इसमें आना है तो वो यहां पर जा सकते हैं, तो ऐसे बच्चे भी ध्यान दें। फिर पैरामेडिकल courses के लिए बीएससी एंड एमएससी भी, जिनको नर्सिंग या MSc courses, MSc biotechnology, master जिसको बोल रहे हैं मास्टर बायोटेक्नोलॉजी करनी है, अगस्त 2023 का सेशन के लिए ये एडमिशन हो रहे हैं AIIMS में, जिसमें AIIMS न्यू दिल्ली और बाकी के AIIMS भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कौन-कौन से क्या कर रहे हैं वो मैं आपको भी बता देता हूं। अब देखिए जो फॉर्म्स है वो स्टार्ट हो चुके हैं। बेसिक रजिस्ट्रेशन में दो तरह के रजिस्ट्रेशन है, एक बेसिक रजिस्ट्रेशन है जो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और 16 मार्च इसकी लास्ट डेट है, ये आपको याद रखनी है। दूसरा एक है generation of code for final registration. अब आप पहले ये वाला करके रख देंगे, फिर रजिस्ट्रेशन, फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए जो जनरेशन ऑफ कोड है वो होगा 1 मार्च से स्टार्ट, <clears throat> 1 मार्च से शुरू होगा और 22 मार्च तक चलेगा। अब चाहे कोई बच्चा 1 मार्च को ये दोनों भी करवा सकता है, चाहे 28 फरवरी को अगर वो बेसिक रजिस्ट्रेशन करता है 1 मार्च को वो नेक्स्ट कर सकता है, लेकिन जनरेशन ऑफ कोड 1 मार्च से स्टार्ट होगा और 22 तारीख तक चलेगा। तो आप इसको टाइमली कर लीजिए दोनों चीजों को। फिर फाइनल रजिस्ट्रेशन जो हो रहा है विद पेमेंट ऑफ फीस और सिटी चॉइस, वो भी आप कर लेंगे। जिन्होंने भी फाइनल रजिस्ट्रेशन किया होगा वो ये काम कर सकते हैं, वो भी 1 तारीख से 22 तारीख तक चलेगा। यानी आप ये तीनों काम चाहें तो 1 तारीख से और 16 तारीख के बीच में कर सकते हैं ये तीनों ही, लेकिन इसमें टाइम मत लगाइएगा, जल्दी कर लीजिएगा। अब ये तो था अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए, लेकिन जिनको पीजी करना है, मास्टर्स करना है, उनके लिए भी है। स्टार्टिंग डेट 15 तारीख से स्टार्ट हो गई है, 16 मार्च तक है, फिर से सेम, लेकिन जनरेशन ऑफ कोड उनका 3 मार्च से चल स्टार्ट होगा, 22 मार्च तक चलेगा और फाइनल रजिस्ट्रेशन भी 3 से चलेगा, 24 तक चलेगा। तो ये रहने वाला है। वेबसाइट रहेगी aiims exams dot A C dot in, लेकिन बहुत इजीली फॉर्म आपको नहीं मिलेंगे, वो हमको बताएं, हम आपको इसी, अ, वीडियो के लास्ट में बताएंगे कैसे कैसे आपको फॉर्म तक पहुंचना है। अब पहले समझिए ये क्या-क्या सीट्स और कौन-कौन से AIIMS में ये सीट्स हैं, पहले उनको समझ लेते हैं हम। तो देखिए हमारे पास में बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री का यहां पे लिखा हुआ है, ऑप्टोमेट्री होती है दिल्ली के अंदर। अलग अलग कैटेगरी की सीट्स आपको दिख रही हैं, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कितनी कितनी सीट्स हैं, और फाइनली 24 सीट्स हैं इस कोर्स के लिए। ऐसे ही एमआरआईटी जिसको हम बोलते हैं medical radiology and imaging technology में जो बैचलर्स करते हैं, AIIMS दिल्ली के अंदर 11 सीट्स हैं टोटल मिलाकर सारे कैटेगरीज की, जिसमें PWD, SC, ST, unreserved, OBC सब कुछ आता है, ईडब्ल्यूएस भी आता है, BSc in dental operating room assistant. अब ये कोर्सेज जरूर आपने नए सुन रहे हैं आप, लेकिन ऐसी जगह खासकर AIIMS दिल्ली, अच्छे AIIMS, यहां से जब आप निकलते हैं ना तो आपकी बहुत वैल्यू होती है बच्चों, तो इसको आप जरूर ध्यान रखें। ये भी दिल्ली में 2 सीट्स टोटल हैं इसके अंदर। ऐसे ही बीएससी इन डेंटल हाइजीन, इसकी भी 2 सीट्स हैं। फिर BSc in operation theatre technology Delhi में 10 सीट्स हैं। फिर इसी तरह से हम आते हैं मेडिकल टेक्नोलॉजी एमडीटीटी जो है डायलिसिस थेरेपी जो बिलासपुर वाले AIIMS में होता है, 5 सीट्स हैं टोटल। फिर हम बात करते हैं मेडिकल लेबोरेटरी में जो एमएलआई, एमएलटी बोलते हैं, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी एमएलटी, उसमें बीएससी बिलासपुर में होता है, 10 सीट्स हैं। फिर एमआरआईटी जो है रेडियोलॉजी जो अभी अपने AIIMS में देखी थी दिल्ली में, वही बिलासपुर में 5 सीटें इसमें भी है। फिर एनेस्थीसियोलॉजी के अंदर ऑपरेशन थिएटर में ये भुवनेश्वर में है, 13 सीट्स हैं, बहुत अच्छा कोर्स होता है। और एमएलटी, अगेन एमएलटी भुवनेश्वर के अंदर 13 सीट्स हैं। MTR medical technology of radiography Bhubaneswar में 13 सीट्स हैं। Medical technology in radiotherapy, radiotherapy भी ऑलरेडी आपको पता है बहुत अच्छे कोर्सेज में से है, भुवनेश्वर में 7 सीटें हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं honours perfusion technology, medical laboratory technology, Jodhpur के अंदर AIIMS के अंदर क्या-क्या सीट्स हैं, आप इन सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा और भी कोर्सेज और, और भी जगह पे देखिए कितने सारे कोर्सेज हैं आपके पास में। तो AIIMS जोधपुर पे हम लोग आ गए थे, AIIMS जोधपुर में ही इसके अलावा मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी भी होती है, रेडियोग्राफी भी होती है, इमेजिंग टेक्नोलॉजी जो AIIMS दिल्ली में भी है, बिलासपुर में भी है, अलग-अलग सीट्स का नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे। रेडियोथेरेपी टेक्नोलॉजी भी है, ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी भी है, लैब टेक्नोलॉजी है। नागपुर के अंदर फिर स्टार्ट हो जाते हैं हम lab technology, emergency medicine technology, orthopaedic technology भी है, बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री ऋषिकेश के अंदर आ जाता है, medical lab technology, neuro monitoring technology again एक बहुत अच्छा कोर्स हम कहते हैं न्यूरो मॉनिटरिंग, ऋषिकेश के अंदर केवल 2 सीट्स हैं। ऐसे ही रेडियोथेरेपी टेक्नोलॉजी, रेस्पिरेटरी थेरेपी सब ऋषिकेश के अंदर है। Sleep technology, urology technology, medical radiology and imaging technology, BSc in medical laboratory technology. अब ये बीबी नगर में स्टार्ट हो रहा है, बीबी नगर जो कि तेलंगाना के अंदर आता है, <clears throat> उस AIIMS के अंदर तो देखिए बीबी नगर के अंदर बीएससी मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी भी है, रेडियोग्राफी भी है, ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी भी है, रेडियोग्राफी फिर से रायपुर के अंदर है, और speech therapy, speech language pathology Raipur में है, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी रायपुर में। टोटल मिलाकर के अभी फिलहाल अगर हम बात करें दो सौ उनसत्तर, टू सिक्सटी नाइन ऐसी पैरामेडिकल सीट्स हैं अलग-अलग AIIMS के अंदर टोटल, जो कि इस बार अभी ये भी है कि इन सीट्स में इंक्रीमेंट भी होने का है, कुछ और AIIMS भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये फिलहाल एज पर लास्ट ईयर जितना टोटल रहा है वो मैंने आपको बता दिया है। अब नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं, <clears throat> अगर आप देखें इसके नीचे भी लिखा है कि अमेंडमेंट इन सीट पोजीशन, ये रिजल्ट के पहले डिक्लेयर हो जाता है कि अगर सीट बढ़नी है और बता दिया जाएगा आपको। अब देखिए नेक्स्ट जो है हमारे पास में इसके बाद में ये है नर्सिंग। जो कई सारे बच्चे bscnursing करना चाहते हैं उन्हें ऑनर्स कोर्स चूज करना पड़ेगा, बीएससी ऑनर्स नर्सिंग। इस कोर्स में अगर दिखा, लिखा है यहाँ पे केवल फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, फॉर फीमेल कैंडिडेट्स ओनली। अगर केवल फीमेल्स के लिए भी देखें हम तो देख लीजिए आप, दिल्ली में टोटल 96 सीट्स हैं बच्चों। ऐसे ही भटिंडा, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, देवगढ़, गोरखपुर, जोधपुर, कल्याणी, नागपुर, मंगलागिरी, पटना, रायपुर, ऋषिकेश, टोटल मिलाकर 941 सीटें। यानी आपने बेसिक NEET की तैयारी भी की है, आपने सारा इलेवन ट्वेल्थ अच्छे से पढ़ा है, NEET में नहीं नंबर आए, यहां आप पहुंच सकते हैं और अच्छे एम से अच्छे कोर्स करने में डेफिनेटली आगे बहुत फायदा मिलता है। तो ये सब सीट्स मैट्रिक है। अगेन आप इसकी चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, देख सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं इसे। आगे देख रहे हैं हम, <clears throat> ये है सीबीएसई नर्सिंग पोस्ट बेसिक, हमने कहा था bscnursing पोस्ट बेसिक का मतलब है जिन्होंने जीएनएम वगैरह का कोर्स कर रखा है, और ये केवल AIIMS में है। कहां पर? न्यू दिल्ली वाले AIIMS में। तो AIIMS दिल्ली के अंदर आउटसाइडर कैंडिडेट जो AIIMS से नहीं है, बाहर से आए हैं, 30 टोटल सीट्स हैं। ऐसे जो पहले AIIMS में ही पढ़े हैं और उन्हें अगर मास्टर्स करना है या उन्हें, उन्होंने नर्सिंग की थी, कोई और कोर्स किया था, कोई पैरामेडिकल किया था, अब उन्होंने करना है ऐसा कुछ, तो 20 सीट्स यहां पर भी होती हैं रिजर्व AIIMS वाले बच्चों के लिए। आगे बात कर लेते हैं कौन कौन से कोर्स कितने ईयर्स के हैं, तो इसकी भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दिल्ली में इतने सारे कोर्सेज होते हैं, जनरली अपन देखें तीन, साढ़े तीन, चार साल के होते हैं। एक दो साल का bscnursing पोस्ट बेसिक है जो कि ऑलरेडी पहले इसके लिए कोई जीएनएम वगैरह का कोर्स किया हुआ होना चाहिए। AIIMS भुवनेश्वर के जो कोर्सेज हैं लगभग तीन तीन साल वाले कोर्सेज हैं ये सारे। AIIMS ऋषिकेश में जो कोर्सेज हैं वो आपको दिख रहा है। <clears throat> ऋषिकेश के जो कोर्सेज हैं बच्चों वो लगभग चार साल के सारे के सारे कोर्स हैं, थ्री प्लस वन इंटर्नशिप होती है एक साल की, तीन साल का कोर्स होता है। ऐसे ही AIIMS नागपुर के जितने भी कोर्सेज हैं आप इनकी भी अपने पास स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। नागपुर के जो कोर्सेज हैं तीन साल और एक साल इंटर्नशिप। ऐसे ही बिलासपुर में थ्री प्लस वन, ऐसे ही जोधपुर के अंदर थ्री, कहीं पर छह महीने की इंटर्नशिप है किसी कोर्स में जैसे परफ्यूजन या मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में, और कहीं पर एक साल का भी है। तो इस तरह से है। इसी तरह से बीबी नगर की बात करें तो बीबी नगर में भी ये तीन और आधे यानी छह महीने का इंटर्नशिप, यहां पे तीन और एक साल का। तो डिपेंडिंग ऑन द कोर्स, कौन सा कोर्स है उसमें अलग अलग ड्यूरेशन है। ये AIIMS रायपुर के अगर कोर्सेज की बात करें तो ये है तीन तीन साल के और एक साढ़े तीन साल का। तो इस तरह से अलग अलग कोर्सेज हैं, आप इनकी स्क्रीनशॉट लेके इनको चेक भी कर सकेंगे। आगे बात करें अगर हम तो देखिए अलग अलग कोर्सेज के लिए कुछ पैरामीटर डिफरेंट है। हालांकि आप ये मान के चलिए 50 से 55%, कहीं पर 55 कहीं पे 50% एग्रीगेट लाना या पास होना with physics chemistry bio mandatory है। कहीं पर बायो मैंडेटरी है, कहीं पर मैथ से भी काम चल जाएगा। तो अगर हम बीएससी ऑनर्स नर्सिंग इनकी बात करें या ऑप्टोमेट्री या मेडिकल रेडियोलॉजी या इमेजिंग टेक्नोलॉजी, इन सब की अगर बात करते हैं जो भी लिखा है यहां पर, तो उसके लिए 12th पास होना चाहिए आप, और आपके पास में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो ये होना चाहिए, ठीक है। फिर अगर bachelor of optometry, medical radiology, इन सब में से कोई कोर्स है तो लिखा है इनमें से dental operating room assisting, dental hygiene और ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, इन तीन के अंदर बायो बहुत जरूरी है, बायो मैंडेटरी है, इन तीन के अंदर बायो मैंडेटरी है। अदरवाइज अगर बायो नहीं है तो भी बाकी कोर्सेज में कुछ कुछ कोर्सेज में चलता है, ठीक है। उसके बाद में एग्रीगेट रिक्वायर्ड जो है वो जरूरी है, जितने भी बोले जाएं आपसे। <clears throat> जैसे यहां पे लिखा हुआ है बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए 55% जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस, अगर जनरल है तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस 50% एससी एसटी के केस में, और एग्रीगेट होना चाहिए ये इंग्लिश फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो का, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो और इंग्लिश में मिला करके आपको 55% या तो चाहिए जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के केस में, या फिर 50% चाहिए एससी एसटी के केस में, ये अपने को ध्यान रखना है। ऐसे ही AIIMS न्यू दिल्ली के लिए लिखा हुआ है, अलग अलग कोर्सेज हैं और कहीं पर 50% बोला है देखिए जनरल ओबीसी के लिए, ऐसे केस में 45% है एससी एसटी के लिए, या फिर 55 और 50 का है। तो ये तो मिनिमम है ही है, हर एक में इतना ही होता है, तो अपने को ये लाना ही पड़ेगा। यानी केवल एक इस कोर्स के लिए आपको 55 और 50, बाकी सब में 50 और 45, ये आपको ध्यान रखना है। यानी सीधा सीधा मोटी मोटी बात ये कि नर्सिंग कोर्स के लिए 55% जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को, 50% एससी एसटी को, बाकी सारे जितने भी पैरामेडिकल कोर्सेज हैं 50% चाहिए जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को और 45% चाहिए एससी एसटी कैटेगरी वालों को। यही सब जगह पे यूज होता है, ठीक है, यही सेम फॉर्मूला याद रखना है आपको। इसके बाद में सभी के जगह सेम है, हमने पहले से ही इसको स्टडी कर लिया है। अब एग्जाम कैसा होगा, तो कॉमन एग्जाम है, कंप्यूटर बेस्ड होता है, ठीक है, सीबीटी एग्जाम है, कंप्यूटर बेस्ड है, ऑनलाइन एग्जाम होगा और ऑनलाइन एग्जाम जो है वो दो घंटे का होगा, ठीक है, एक पेपर दो घंटे का होगा। ये बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए लिखा हुआ है, ठीक है, और चार पार्ट्स में ये होगा, कैसे कैसे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और जनरल नॉलेज जीके, तीस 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 और जीके के दस क्वेश्चन, टोटल मिलाकर के सौ क्वेश्चंस होंगे। और मार्किंग स्कीम क्या है वो भी हम बता देते हैं आपको। तो <clears throat> पहले रिटन टेस्ट होगा, फिर इंटरव्यू होता है, और इंटरव्यू में इंग्लिश भी अच्छी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, इंग्लिश में भी आपसे पूछा जा सकता है और इंग्लिश में ही आंसर आपको देना पड़ेगा। तो तैयार रखें कि इंग्लिश में आपको इंटरव्यू देना है, इसके लिए रेडी रहें। अब रिटन टेस्ट जो है, कैंडिडेट विल अपीयर, लिखा है 70 objective type multiple choice questions, 90 minutes के अंदर यहां पे लिखा है। <clears throat> स्टेज वन के अंदर nursing, medical surgical nursing, anatomy, physiology, pharmacology, obstetrics nursing and midwifery, ये सब मास्टर्स वगैरह के लेवल पे अगर अपन करते हैं तो। फिर स्कीम क्या है भाई, तो देखिए अगर करेक्ट हमने आंसर दिया एक नंबर मिलेगा, लेकिन गलत होने पे माइनस एक बटा तीन, तैंतीस परसेंट, ठीक है, माइनस एक बटा तीन, ठीक है, तो ये अपना यानी लगभग अपन ये बोले 0.33 हट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अगर नहीं हमने अटेम्प्ट किया है तो कोई मार्क्स नहीं मिल रहे, जीरो ही रहेंगे, तो ये हमको ध्यान रखना है, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब <clears throat> अगर हम बात करें फीस, यानी अगर आपका एडमिशन हो जाता है इन कॉलेजेस में तो फीस कितने लगने वाली है। देखिए कितनी नॉमिनल सी फीस है। रजिस्ट्रेशन फीस पच्चीस रुपए है, इसके अलावा बीएससी ऑनर्स नर्सिंग छह सौ रुपए केवल, एक साल का छह सौ रुपए लगने वाला है आपका, आप देख लीजिए। ऐसे ही बाकी सब में अगर देखें छह सौ, दो सौ, तीन सौ रुपए, कितना नॉमिनल फीस में आप लोग पढ़ते हैं अगर ऐसी जगह पे पढ़ते हैं तो सभी कोर्सेज, चाहे पोस्ट मनी, हॉस्टल रेंट। अब देखो इसके अलावा ये सब हॉस्टल रेंट, हॉस्टल का के लिए भी अगर बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के देखें चार सौ अस्सी रुपए लग रहे हैं केवल। कितना नॉमिनल फीस में आप लोग पढ़ते हैं। कॉशन मनी सौ रुपए है, वो भी बाद में वापस मिल जाती है। हॉस्टल सिक्योरिटी हजार रुपए बाद में वापस मिल जाती है आपको। तो बहुत सुविधा गवर्नमेंट देती है, इस जगह से, इतनी अच्छी जगह से पढ़ते हैं, आगे बहुत बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। <clears throat> ऐसे ही अगर हम कहें स्टाइपेंड कितना मिलता है, जब आपका इंटर्नशिप पीरियड होगा, कुछ ड्यूरेशन पीरियड हमने कहा था तीन साल, हमने कहा था छह महीने या एक साल की इंटर्नशिप, इंटर्नशिप के दौरान भी आपको पैसे मिलते हैं, ठीक है। अब वो स्टाइपेंड होता है, वो स्टाइपेंड कितना मिलता है, तो अगर हम कहें ऑप्टोमेट्री का पांच सौ रुपए पर मंथ आपको मिलेंगे और तेरह हजार नौ सौ चालीस पर मंथ मिलेंगे अगर इंटर्नशिप है तो। तो देख लीजिए इंटर्नशिप के टाइम पे भी तेरह हजार रुपए, तेरह हजार नौ सौ चालीस मतलब चौदह हजार रुपए पर मंथ आपको दिए जा रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। फिर मेडिकल रेडियोलॉजी इमेजिन में भी यही, डेंटल ऑपरेटिंग रूम असिस्टेंस, ठीक है, दस हजार दो सौ पचास रुपए मिलते हैं। इसी तरह से डेंटल हाइजीन में भी दस हजार दो सौ पचास, इसी तरह ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी में bscnursing पोस्ट बेसिक। तो ये सभी इतनी अच्छी इंटर्नशिप के साथ आप लोग कर रहे होते हैं। तो ये सब AIIMS दिल्ली के बच्चों के लिए ये इंटर्नशिप फिलहाल लिखी गई है यहाँ पे, बाकी जगह भी इंटर्नशिप्स मिलती है। अब हम आ गए हैं ये फॉर्म आपको कैसे भरना है, यानी जो अभी निकले हैं फॉर्म्स वो आपको कैसे भरना है। तो आपको गूगल पे टाइप करना है इस वेबसाइट का नाम। वेबसाइट क्या है हमारे पास में, तो देखिए यहां पे हमें वेबसाइट नजर आ रही है aiims exam dot A C dot in. अब आपको गूगल पे जाके सिंपली बच्चों ऐसा लिखना है aiims exams dot A C dot in. अब मैं एक और चीज बता दूं, ये वेबसाइट कई बार खुलती नहीं है, लिखा हुआ जाता है कि कनेक्शन लॉस्ट या फिर आपका ये ये जो कनेक्शन है ये फेलियर दिखा रहा है। आप डिफरेंट सर्वर से या जाकर के किसी साइबर कैफे एक्सपर्ट वाले से करवाना, अगर आपके पास आपके फ़ोन में आपके लैपटॉप में ये दिक्कत आ रही है तो ये इशू आता है। आपको जैसे ही अंदर जाएंगे ये वेबसाइट खुल जाएगी। ये वेबसाइट है जो हमको नजर आ रही है, ऐसा खुलेगा। इसके अंदर आपको क्या करना है, सबसे पहले इस जगह पे जाना है, ये एकेडमिक courses हैं, इस पे जाइए, क्लिक करिए। जैसे ही एकेडमिक courses में जाएंगे आपको ऐसा खुल जाएगा, ऐसा मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि अभी कौन कौन से फॉर्म निकले हुए हैं, तो यहाँ पे नर्सिंग बीएससी ऑनर्स लिखा है, बीएससी पोस्ट बेसिक लिखा है, paramedical BSc honours in medical technology in radiography लिखा है, बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री लिखा है। तो आप जिस पे भी क्लिक करेंगे, सपोज उनको नर्सिंग करना है तो बीएससी ऑनर्स पे जाएंगे, अगर उन्होंने जीएनएम वगैरह कर रखा है तो पोस्ट बेसिक पे जाएंगे। अब बीएससी ऑनर्स पे ऐसे क्लिक किया, इस पे जाकर क्लिक करना पड़ेगा, देखिए वरना आपको पता नहीं चलेगा फॉर्म कहां पे है। जैसे ही आप यहां पे क्लिक करेंगे, हमने स्टार्टिंग में कहा था नोटिफिकेशन में दो तीन चीजें थी, एक था बेसिक रजिस्ट्रेशन, एक था कि जब पोस्ट एक कोड जनरेट होगा। तो बेसिक रजिस्ट्रेशन की बात है, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही जिस पे भी जिस भी कोर्स पे आपको जाना है, क्लिक करते ही ऐसा लिखा हुआ आएगा। जैसे आपने बीएससी ऑनर्स चूज किया, बीएससी ऑनर्स आ गया लिखा हुआ नर्सिंग का, बेसिक रजिस्ट्रेशन फॉर AIIMS आगे लिखा है प्रोसीड। आप प्रोसीड पे जाएंगे, क्लिक करेंगे, जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आगे ऐसा एक नई विंडो खुल जाएगी, डायरेक्ट कर दिया जाएगा आपको एक नए लिंक के साथ। ये खुल गया, यहाँ पे ये बेसिक रजिस्ट्रेशन है, आप यहाँ पे अपनी चीजें भरें। आप पहली बार कर रहे हैं रजिस्ट्रेशन तो proceed to basic registration form यहाँ पे लिखा है, इस पे क्लिक करें। और जब भी आपको उसके बाद करना हो तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी आपको मिलेगी, आरयूसी मिलेगा, पासवर्ड मिलेगा और एंटर ये जो कैप्चा है ये करना पड़ेगा। ये कब? जब आप ये पहले चीजें कर लेंगे, फिर वो जनरेट होगा, उसको अपने पास लिख के रखना और फिर आगे से इसको भरना। और एक मार्च बाद में जब नया हम कह रहे हैं कोड जनरेट होगा तो वो उसी से होगा। तो ये सब आपको ध्यान रखना है। ये पूरी जानकारी बहुत जरूरी थी आप लोगों के लिए, क्योंकि कई बच्चे जो हैं अवेयरनेस नहीं होने की वजह से कई बार ऐसी अपॉर्चुनिटी मिस कर देते हैं। NEET में कम नंबर रह जाते हैं, पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर पाते हैं, वापस नहीं पढ़ा पाते हैं और बच्चे अपने आसपास के किसी कॉलेज में एडमिशन लेकर के सेक्रीफाइस करते हैं। हम नहीं चाहते बच्चे सेक्रीफाइस करें, जो भी जितने भी स्कोप हैं एटलीस्ट उन्हें पता हो। तो ये नॉलेज आप लोगों के लिए बच्चों, आप अच्छे से पढ़िए, बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिए और होपफुली जो भी आप करना चाहते हैं, जिस भी कोर्स में आप पहुंचना चाहते हैं पहुंचिए। किसी भी तरह का कोई डाउट रहता है, कोई क्वेरी होती है तो नंबर दिखता है, उस पर व्हाट्सएप करिए। और चैनल्स हमारे NEET Kaka, जेई College Kaka, इस तरह के इंफॉर्मेटिव चैनल्स जो हैं इनको सब्सक्राइब करके रखिए इस तरह के आगे आने वाले इंफॉर्मेशन के लिए। Thank you and all the best.